सेख तरम दे तिन बन्यादी सिदाँ त मन्ने जान दे हन किर्त करो वन्ड शको नाम जपो सेख दा सव तो पहला तरम है किर्त करनी किर्त दे विच्चो फेर रग्गे वन्ड के शकणा ते वाही गुरू दा नाम जपना तान गुरु नानक दे पात्षा के तो लंग रहे सी महराज ने देख्या के एक नौजवान जिसने के फसल दी कटाई कीती सी वो अपने हिसे दा अनाज किसे होर दे हिसे विच पार्या सी अनाज दा पीपा पर्दा है ते दूज़ी टेरी ते जाकी ओ पीपा पादिन्दा है इसनु देख के गुरु नानक दे पात्षा ने सोचेया के असी बाकी दी दुनिया विच इस तरह हुंदा कदे नी देख्या एता जरूर देखी दा है के लोग दुज़ी दी टेरी विच्चों चोरी करके अपनी टेरी विच कोई चीज लिया की रख लेंदे हन किसे दुज़ी दे करदी चीज चुक के अपने कार विच लेंदे हन पर अपने करदी चीज आपने हिस्से दा अनाज किसे दूजे दे टे रीते राख देना अपने हिस्से दी चीज किसे दूजे दे करे दे उनी ऐसा दुनिया च कदी नी देखनू मिलदा तन गुरु नानक दे पाथशा ने उस नौजवान वाज दे के पुछया के पाई तू इस तरह क्यों कर रहे हैं तू अपना अनाज दूजे दी ते रीते क्यों पा रहे हैं उस नौजवान ने हत जोड के गुरु नानक पाथशन दस्या केन लग गया महराज मैं आप जीदा सिख हां ते आप जीदी सिख्या उत्ते ही चल रहा हैं ता उसने सारी गल नसी केन लग गया महराज ए मेरे अनाज दा बोल है ते जीदी दूजी तेरी है ओ मेरे वड़े पर आदी अनाज दी तेरी है साटे दोमादे कोड़े जमीन पर मेरे वड़े पर आदा परवार भी वड़ा है खर्चे भी जादा हन ते ओदी आमदन काट है ओदी कमाई काट है मेरे उत्ते किर्पा रही मेरा अनाज भी वद निकलिया मैंनू मनाफ़ा भी ज़ादा होया ता इसलिए मैं सोचया कि जे गुरू ने किर्पा कीती है परमात्मा ने इस वारी अनाज वद बख्षया है ता किर्थ कीती है उने नू बंडशा करन्दा वीला है ता मैं अपने हिसे दे विच्चों कुछ अनाज अपने वड़े प्रादी टेरी विच पार यहां ता कि ओदी कुई सहैता हो जाए गुरू नानक दे पात्षा ने ओस सेखनों से मौकिती शाबाश दिती महराज ने आख्या कि सानू एहो जे सिखां दी ही लोड है असी सेख तरमदे राही एहो जे लोकां दे जीवन त्यार करना चौँ दे सी सानू मान है जे कोई सिख्ची नू कमाएगा ते ओदे विच एहो जे गुण पैदा होनगे किर्ट करनी फिर किर्ट नू अग्गे वंड़ना भी है ते नाम जपना ए सिख़्ी दे बन्यादी असूल हन।